चला रहे हैं। टकलू महाराज इसके बाल कटवा दिए। इसके खुजली लग रही थी सर में। तो ये मम्मी ने मशीन फिरवा दी। बाल कहाँ पे दे के आए हो? बाल कहाँ दे के आए हो आप?
नहीं।
नाई के? अच्छा ओ उठ जाओ गिर गए। अच्छे अच्छे काम कर रख रहे हो आप। ठीक है?
हेलो फ्रेंड्स, आपका deep family vlog में स्वागत है। आप सब ठीक होंगे, हम भी ठीक है। और आज हम दोपहर का खाना शेयर कर रहे हैं आपके साथ। और दोपहर से ही व्लॉग शूट कर रहे हैं। और आज हम आलू गाजर और घिया की सब्ज़ी बनाएंगे। और हमने वो सब्ज़ी छोंक दी और अब हम आटा छान रहे हैं। आटा छान के गूंदेंगे। और फिर विनायक भी बैठा था हमारे पास। फिर विनायक की दादी जी आ गई, उसे लेके चली गई। और चाय में हम नमक और ज़ीरा डालेंगे, तवे पे हम जीना, जीरा भूनेंगे। और फिर उसके बाद हम खाना देंगे मम्मी को, मम्मी और भैया। हमारा फास्ट है आज एकादशी का, और पापा जी को देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, चाय में जीरा भून के डालते हैं तो अच्छा टेस्ट आ जाता है चाय में। देसी लोग तो ऐसे ही पीते हैं। और आपको कमेंट में बताना कि आपको कैसे पसंद है चाय, ज़ीरा या सिंपल ऐसे ही। रायता भी बना लेते हैं हम कभी-कभी। और सुबह से बहुत काम फैल जाता है तो व्लॉग शूट नहीं हो पाता, क्योंकि हम फ़ोन पकड़ते हैं तो इस वजह से एक हाथ से काम करते हैं तो नहीं हो पाता। जो जो तैयार होता रहता है वो हम दिखाते रहते हैं आपको। देखिए फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी तैयार हो गई। इसमें हरा धनिया डाल देंगे और अब मम्मी और भैया की प्लेटें लगाएंगे। पहले मम्मी को देंगे, अभी भैया नहा के नहीं आए तो अब विनायक भी मम्मी के साथ खा लेंगे। और ये ग्रीन चटनी बनाई थी हमने आंवले की। आंवले से पेट ठीक रहता है, आप सबको खानी चाहिए आंवले की चटनी। आ, इसकी रेसिपी भी हम कब दोबारा शेयर करेंगे आपके साथ। और हम अब जल्दी से रोटी बना के रोटी सेक लेते हैं और मम्मी को दे दे देते हैं। विनायक भी खा रहे हैं। और उसके बाद फिर भैया आ जाएंगे, भैया की भी प्लेट लगा दी हमने और भैया भी खाएंगे फिर खाना। और देखिए फ्रेंड्स, विनायक भैया को रोटी देने जा रहा है।
देखे आओ।
आ जाओ लियो बाबा जी को माँ जी देने गई। आ जाओ। आप ले आओ। इधर ले आओ। बच। लाओ। Thank thank you.
सबने खाना खा लिया और अब जो भी ये सब्ज़ी और छाई होती है, ये बड़े बर्तनों में रहती है तो अब हम इन्हें खाली कर देते हैं। इससे किचन फैली फैली नहीं लगती तो हम इन्हें सबको, सब में छोटे बर्तनों में रिता देते हैं। और फिर जो ये सुबह के बर्तन रखे थे टोकरे में ये भी लगा दिए और फिर दोपहर के भी साफ़ कर दिए और सब किचन साफ़ कर दिए। अब झाड़ू लगाएँगे और सुबह हम सारा काम कर देते हैं, झाड़ू पोछा सब, लेकिन दिन भर सब चलते फिरते रहते हैं तो घर में दोबारा से गंदा हो जाता है तो पूरे घर में दोबारा से झाड़ू पोछा करना पड़ता है। और मेरी आदत है कि साफ़ सुथरा करके घर को तब कुछ किया जाए। तो अब हम, मैं झाड़ू लगा दी सब जगह और पोछा लगा रही हूँ। विनायक और विनायक की दादी जी सो गई थी। उन दादी जी ने सुला दिया था उसे और फिर उसे दूध भी पिलाना है और फिर हमारा फास्ट था तो हम कुछ खाएँगे नहीं। तो हम ऐसे ही बस चाय पी लेंगे और सब जगह पोछा लगाएँगे, साफ़ सुथरा करके फिर थोड़ा बहुत रेस्ट करेंगे। विनायक को अब दूध पिला देते हैं हम। विनायक सो रहा है, उसे सोते सोते ही पिला देते हैं। और फिर वरना वो जल्दी उठ जाता है तो दूध पिला देते हैं तो वो थोड़ा लेट तक सोता है। और हमें भी सोने देता है क्योंकि सोने नहीं देता। उसके दूध में हमेशा हम सौंफ डाल के ही पिलाते हैं उसे, क्योंकि उससे पेट ठीक रहता है और पेट भी अच्छे से साफ़ हो जाता है मॉर्निंग में। और हम ये खांड यूज़ करते हैं उसकी दूध में। ये होती है देसी खांड, गाँव से मंगा रखी है हमने अपने मामा के यहाँ से। तो वहाँ से ही, इसे ही दूध मीठा करते हैं उसका। और गर्म करने के बाद उसे छान के तब पिलाएँगे। और देखिए फ्रेंड्स, ये हमने अपने लिए चाय और बूरा मीठी करी है।
और फिर हम पी के दोपहर में लेट गए थे। अब हम इवनिंग में आपको मिल रहे हैं। हमने चाय बनाई, भैया ने बोला था दो कप चाय बना दीजिए। तो अब फिर ये अलमारी फैली पड़ी थी इनकी, ये सुबह निकालते हैं कपड़े तो फैला देते हैं। और प्रेस के भी कपड़े हो रहे थे तो हमने इनकी अलमारी सेट कर दी। मम्मी कहीं गई हुई थी तो मम्मी आएगी तब मम्मी के लिए चाय भी बनानी है। और देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम सेटिंग करके रखते हैं मास्क की अलग रुमाल और वो उस बैग में हम जुराबे रखते हैं और इनकी अलमारी सेट हो गई और ये प्रेस के कपड़े निकाल दिए अलग हमने। और मम्मी भी आ गई थी तो मम्मी बोली चाय बना ले, तो हम चाय बना रहे हैं अब। ऐसे ही दिन भर पूरा काम करते करते दिन पूरा बीत जाता है और बहुत काम फैल जाता है, अकेले करते हैं। ये है कि मम्मी विनायक को संभाल लेती है तो सारा काम अच्छे से हो जाता है। और फिर मम्मी को चाय वाय दे के हम फिर अपना और काम करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, ये दिन के दूध गर्म रखे थे तो फ्रिज में रख देते हैं, मलाई बैठ जाती है। तो शाम के टाइम इसे मलाई को उतार के दूध छोटे बर्तनों में रख देते हैं और फिर ये शाम के बर्तन साफ़ कर रहे हैं। प्रेस कर रहे हैं और इस ब्लॉग का यहीं पे एंड करते हैं। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट ज़रूर करिए। आप जो भी गलती होती है, मिस्टेक होती है, वो हमें बताइए बताइए। Okay, bye.